सब्सक्राइब करें मेरे इस यूट्यूब चैनल को और दबाएं बेल आइकन, जिससे आप पाएंगे और महत्वपूर्ण एवं रोचक जानकारियाँ और मेरे सारे नए वीडियोस।
नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आते हैं फिंगर के लेंथ के विषय में। तो देख सकते हैं कि फिंगर की लेंथ पाम के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को और जल्दबाजी किस्म के व्यक्तित्व को दर्शाता है। इसके अंतर्गत इंस्टेंट डिसीजन लेना, अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम करने लगना, साथ ही एक प्रकार से जिस बात से इंस्पायर्ड या मोटिवेटेड हो जाते हैं कुछ समय के अंतराल में वो में वो काम करके दिखाना, किसी के अंडर में ज़्यादा कंफर्टेबली वर्क नहीं करना क्योंकि किसी के सुनने या किसी से दब करके रहने की आदत ना होना, ये सभी आपके अंदर में रहेगा। और लिटिल फिंगर का झुकाव आपके थर्ड फिंगर की तरफ है, इस कारण से आपका रुझान ध्यान फैमिली की तरफ ज़्यादा रहेगा। फैमिली लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियसली लेकर के चलने वाले रहेंगे या और फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग भी लाइफ में अपने सेक्रीफाइसेस करते हुए पाए जाएंगे। लिटिल फिंगर की लेंथ थोड़ी शॉर्ट है क्योंकि थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक नहीं पहुंचा है, तो इसमें कम्युनिकेशन स्किल थोड़ा अफेक्टेड होता है, जिसके कारण स्ट्रेंजर या अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय हिचकिचाहट, घबराहट महसूस होना या मन के अंदर बात को दबाना, वैसी परिस्थिति आती है। और फर्स्ट फिंगर की लेंथ यहाँ पर थोड़ी स्ट्रांग है, जिसके कारण ये रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर देता है। जीवन में कभी किसी प्रकार की जिम्मेदारी लेने से पीछे नहीं हटते हैं। और फर्स्ट फिंगर का झुकाव आपके सेकंड फिंगर की तरफ है, जिसके कारण ये आपको धार्मिक भी बनाएगा। इसलिए जो भी आपका यहाँ धर्म, कास्ट, रिलीजन है, उसके प्रति आपका मान सम्मान, आदान प्रदान अच्छा देखने को मिलेगा। फिंगर के बीच में बनने वाले इस प्रकार के गैप इंडिपेंडेंट नेचर देता है, जिसके कारण खर्चों पर नियंत्रण कम रहता है और हथेली से बहुत जल्दी पैसा फिसलने वाला भी रहता है। फिंगर के ऊपर यहाँ सीधी खड़ी रेखा मौजूद है, जो फ्रेंडली नेचर, मिलनसार स्वभाव को दर्शाता है। इस कंडीशन में हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढाल लेना, हर प्रकार के व्यक्तित्व वाले लोगों के साथ संबंध अच्छे रहना, ये भी बेसिक नेचर में रहेगा। यहाँ देखें तो फिंगर के जो नॉट्स हैं वो इतने क्लियर कट डेवलप नहीं है, तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग माइंडसेट ये यहाँ पर आपको देने वाला रहेगा। और फेलेंजेस और इंटरनल मार्क्स दोनों यहाँ पर डेवलप ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहेगा। थंब का साइज यहाँ पर देखा जाए तो कुल मिलाकर के ठीक है। इस प्रकार का थंब एक प्रकार का जिद्दी स्वभाव ज़्यादा देता है, साथ ही अड़ियल किस्म का नेचर भी देता है, जिसके कारण जो भी एक बार ठाना है तो वो चीज़ करके ही दिखाएंगे। और यहाँ पर यव का चिन्ह भी सिक्स्थ सेंस इंट्यूशन के लिए अच्छा माना जाता है। तो अगर आप पूजा पाठ या धार्मिक क्रियाकलापों में लिप्त रहते हैं तो इस कंडीशन में लाइफ में peacefulness, happiness, growth, decision taking skill, इन सारी चीज़ों में बहुत हद तक सुधार आपको देखने को मिलेगा। और जहाँ पर थंब का जॉइंट पॉइंट है वहाँ पर आपका मांसल कुल मिलाकर के ठीक है, तो सेल्फ रिस्पेक्ट ज़्यादा रहेगा, इसीलिए किसी के सामने जल्दी झुक नहीं पाएंगे। पाम का साइज़ यहाँ पर देखेंगे तो लंबाई में अच्छा जा रहा है, जिसके कारण ये lots of dream desire ambition को दर्शाता है। इसका मतलब ये रहता है कि जीवन के प्रति बहुत बड़ी बड़ी सोच अप्रोच देखने को मिलती है। आपका मंगल और मतलब बाहरी मंगल और चंद्र दोनों विकसित है, तो आप बहुत जल्दबाजी में कार्य करने वाले, निर्णय लेने वाले और इंस्टेंट थिंकर होते हैं। फटाफट जो सोच आए उसके ऊपर काम करने लगना, इसीलिए आप जैसे ज़्यादा एक्शन लेने में बहुत जल्दी बिलीव रखते हैं, यानी प्रैक्टिकल नॉलेज गेन करने में ज़्यादा बिलीव रखते हैं। थ्योरेटिकल में मज़ा नहीं आता। इसका मतलब ये रहता है कि बनी बनाए बातें या बातें सुनने में मज़ा नहीं आता जितना प्रैक्टिकल देखने में मज़ा आता है। शुक्र की स्थिति भी, भी बढ़िया है। तो अब जब शुक्र हथेली में अच्छा हो तो तमाम तरह के भोग विलास, सुख सुविधा और तमाम तरह के जो लग्जरियस लाइफ है उन सब का बेनिफिट ये यहाँ पर देता है। यहाँ पर बात करें गुरु के क्षेत्र पर तो देखिए गुरु पर बहुत मजबूत आपकी आड़ी रेखा जिसे गुरु वलय कहते हैं, और गुरु वलय का मतलब होता है धर्म के प्रति बहुत ज़्यादा झुकाव होना, दान पुण्य में विश्वास रखना और अलग अलग प्रकार के जो धर्म है या ये जो ऑकल्ट साइंस है इन सब के प्रति भी रुझान ध्यान अच्छा देखने को मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर प्रोग्रेस लाइन की अवेलेबिलिटी है, तो इस प्रकार की प्रोग्रेस लाइन भी लाइफ में कंटिन्यू लर्निंग को इंडिकेट करता है। तो कुछ ना कुछ सीखते रहना या अपने ज्ञान को बढ़ाते रहना, ये भी बेसिक नेचर में रहता है। और जो मैरिड लाइफ का सुख है ये थोड़ा देरी से देता है इस प्रकार की आड़ी रेखा, लेकिन जीवन में आत्मीय जो संतुष्टि है वो आपको यहाँ पर ये देने वाला रहेगा। यहाँ की जितनी भी आड़ी रेखा है ये एक से ज़्यादा माध्यमों से या टेम्परेरी सोर्सेस ऑफ अर्निंग को भी डिनोट करता है, तो अचानक से कई मरतबा आपको अच्छा खासा धन लाभ होते हुए भी जीवन में देखने को मिलेगा। शनि के क्षेत्र पर कोई रेखा नहीं है तो आपको जीवन में संतुष्टि जल्दी नहीं मिलेगा। जब शनि पर कोई रेखा ना पहुंचे या कोई मजबूत शाखा ना हो तो पैसा कैसे आ रहा है कैसे जा रहा है इसका हिसाब ही नहीं पता चल पाता है। फ्लुएंट जो है एक्सपेंसेस यानी खर्चे जीवन में रहते हैं। अब यहाँ देखेंगे तो आपकी bhagyarekha तकरीबन उम्र यहाँ पर आपका हो जाएगा थर्टी नाइन और फोर्टी वन के मिड में, तब तक जो है bhagyarekha की अवेलेबिलिटी है, यानी जिन सारे कार्यों में मेहनत करेंगे, अपने एफर्ट्स डालेंगे, अंततः उसमें सफलता डेफिनेटली मिलेगा। लेकिन अगर आत्मीय संतुष्टि की बात करें तो वो मिल पाना थोड़ा सा मुश्किल यहाँ देखने को मिल रहा है। इसके अलावा छोटी छोटी जो शाखा यहाँ पर पहुँच रही है ये टेम्पररी पीरियड के लिए जो एकाएक जीवन में धनार्जन आपको होने वाला रहेगा उसको ये यहाँ पर इंडिकेट कर रहा है। इसके अलावा बात करें आपके सूर्य के क्षेत्र के बारे में तो सूर्य का क्षेत्र पर मल्टीपल्स लाइन है, एक से अत्यधिक जब रेखा होती है तो नॉर्मली ये फोकस में बहुत ज़्यादा कमी को इंडिकेट करता है। तो क्या होता है इस कंडीशन में कि आप हर क्षेत्र में अपना हाथ आजमाएंगे, एक समय पे एक से ज़्यादा काम करना, अपने आप को कई सारे कार्यों में लिप्त रखना, तो इस कंडीशन में फोकस में कमी होता है। और जितना परफेक्शन के साथ कोई अगर एक काम करना चाहिए वो फिर नहीं हो पाता है। इसीलिए जितना नेम रिस्पेक्ट या जितना पावर पोजीशन अथॉरिटी लाइफ में मिलनी चाहिए वो फिर नहीं मिल पाता है। तो सूर्य सिर्फ इतना ही चाहता है कि आप एक समय पे एक ही काम करें, फोकस अच्छा बनाए रखें और जब तक एक काम कंप्लीट ना हो जाए तब तक दूसरे काम को हाथ ना लगाएं, क्योंकि भाग्य रेखा भी जैसे रुका है तो ये दर्शाता है कि आपके अत्यधिक काम आधे अधूरे रह जाते हैं या बहुत देरी से जो है कंप्लीट होने वाले रहते हैं। ऐसा सूर्य जीवन में धन की कोई कमी नहीं देता है, तो धन अच्छा रहेगा, नेम रिस्पेक्ट उतना प्रॉपरली नहीं हो पाता जब तक अत्यधिक रेखा यहाँ पर अवेलेबल हो। मरकरी माउंट की बात करें तो मरकरी माउंट ठीक है, एक से अत्यधिक रेखा ज्ञान बुद्धि अच्छी देने के साथ साथ किस व्यक्ति से कैसे बात करना है, कैसे काम निकलवाना है, यानी एक प्रकार का चतुर चालाकीपन भी देता है। तो ये कन्विंसिंग स्किल अच्छा देता है और आप जैसे ज़्यादा अपना बात दूसरों से मनवा लेने वाले या दूसरों को अपने ओर अच्छे से आकर्षित कर पाने में सक्षम भी रहते हैं। हृदय रेखा के अंत में गोपुच्छ की आकृति होना गुड सेंस ऑफ ह्यूमर और फ्लर्टी रोमांटिक नेचर को दर्शाता है। चाहे जीवन में कैसी भी तकलीफ क्यों ना हो, अपनी खुशी कहीं ना कहीं ढूंढ लेने वाले होते हैं। और यहाँ पर देखा जाए तो दूसरों के सुख में सुखी, गम में सहयोग देने वाले यहाँ पर आप रहेंगे। आपकी जो यूनियन लाइन है वो भी दो है, तो लाइफ में दो बार गहरा अटैचमेंट और रिलेशन आपके बनने के योग पूरे के पूरे हैं। हृदय रेखा में ये जो आइलैंड बन रहा है इसका उम्र यहाँ पर होता है तकरीबन 49 के लमसम में, और 49 के एज से लेकर के जो 54 का जो पीरियड रहेगा आपका, उसमें आइलैंड है, इसीलिए ये माइनर सर्जरी और हेल्थ के रिगार्डिंग प्रॉब्लम को दर्शा रहा है। उस परिस्थिति में ज़्यादा तकलीफ ना आए, इसीलिए अभी से स्वास्थ्य संबंधी चीज़ों पर अत्यधिक ध्यान रखें। इसीलिए अपने शारीरिक क्षमता को बढ़ाना, खान पान के ऊपर अत्यधिक ध्यान देना, गलत आदतों या संगत खान पान जैसी चीज़ों से दूर रहने की भी आवश्यकता है। हृदय रेखा आपके शनि पर आकर के रुक रही है, जिसके कारण आप यहाँ पर मनी माइंडेड रहेंगे, करियर फोकस और सेल्फ फोकस नेचर रहता है, प्रैक्टिकल नेचर ये देता है। इस कंडीशन में अपने इमोशंस फीलिंग्स हाइड कर लेते हैं, अपनी पूरी बात कभी किसी को नहीं बताते हैं। और जो ओवरलैप करके रेखा जुपिटर पे जा रही है ये फिर थोड़ा इमोशनल नेचर देता है, तो भावुकता रहेगा, दूसरों के प्रति करुणा दया भी रहेगी, दूसरों के प्रति अच्छी धारणा भी रहेगी, लेकिन कभी इन सारी चीज़ों को व्यक्त किसी के सामने नहीं करेंगे आप। और बाकी उसके पहले तक बात करें तो ऐसा तो स्वास्थ्य संबंधी दिक्कत नहीं दिख रहा है। यहाँ हल्की हल्की शाखा नीचे जा रही है तो आप कहीं ना कहीं गलत लोगों पे भरोसा कर लेते हैं, तो थोड़ा सोच समझकर किसी से एक्सपेक्टेशन लगाएं या भरोसा रखें, अन्यथा नुकसान या इमोशनल हर्ट होने के चांसेस ज़्यादा हैं। मंगल की तरफ से अत्यधिक रेखाएं आकर के हृदय रेखा को छूने आ रही हैं, तो इस कंडीशन में थोड़ा एग्रेसिव नेचर देता है। एग्रेशन पे ज़्यादा कंट्रोल नहीं होता है, एक बार आता है तो पूरा फोड़ फाड़ करके जाता है। तो यहाँ पर यह है कि ये सारी रेखा बहुत मजबूती से नहीं जुड़ा है हृदय रेखा से, अन्यथा आपको हर बात पे ही गुस्सा आते रहता। इसीलिए कूल काम नेचर रखना, जल्दबाजी हड़बड़ी में निर्णय लेने से बचना या गुस्से में कोई भी वादा या कोई भी डिसीजन लेने से आपको बचना चाहिए। ये मांगलिक होने के योगों को भी दर्शाता है, इसीलिए मंगल के अंतर्गत हनुमान जी की आराधना करने से ये मंगल दोष में कमी आता है।
यहाँ पर बात करें माइंड लाइन के बारे में तो माइंड लाइन प्योरली इंडिपेंडेंट है लाइफ लाइन से। तो बचपन से ही तमाम तरह के सुख सुविधा या इंडिपेंडेंसी मिली हुई होती है कि जैसा आपको काम करना है, जैसा जीना जीना खाना पीना है वैसा आप करिए। तो ज़िद्दी स्वभाव बचपन से ही है और अपने ज़िद पर अड़िग ही रहते हैं, दूसरे से अपनी ज़िद मनवा भी लेते हैं। जीवन में जो सबसे स्ट्रगलिंग पीरियड अगर देखा जाए आपका चला है तो वो ट्वेंटी वन से लेकर के ट्वेंटी सेवन के बीच में ही रहा है, जिसमें बहुत ज़्यादा भागा दौड़ी रही है, जवानी अच्छी खासी रही है, तो तमाम तरह का प्रेशर आपने अपने ऊपर बड़ी सरलता से झेला है। अब आगे चल करके आपकी जो रेखा है उसमें बायफोर्क के फॉर्मेशन हो रहे हैं। बायफोर्क का फॉर्मेशन होना अच्छा माना जाता है क्योंकि ये व्यक्ति के बुद्धिमत्ता को जो लाइफ में एक्सपीरियंसेस हैं उसको बढ़ा देने वाला रहता है। अब यहाँ पर ये रेखा सीधे के सीधे डिक्लाइन हो रही है। अब जब माइंड लाइन इस प्रकार से डिक्लाइन चल रही होती है तो नॉर्मली ये यहाँ पर आपको एक प्रकार से डीप थिंकर बनाता है। इसीलिए हर बात के जड़ तक जाना, कुछ ना कुछ सोचते विचारते रहना, अपने खुद के ख्यालों में रहना, ये भी जो है बेसिक नेचर में देखने को मिलता है। बायफोर्क का फॉर्मेशन यहाँ यात्राओं का सौभाग्य भी व्यक्ति को देता है, क्योंकि हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहने के चक्कर में बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंसेस भी गेन करते हैं और ज्ञान भरपूर भी देखने को मिलता है। इसीलिए किस सिचुएशन में क्या निर्णय लेना चाहिए, किस सिचुएशन को कैसे हैंडल टेकर करना चाहिए, किस व्यक्ति से कैसे काम निकलवाना चाहिए, जो बुध के क्षेत्र पर हमको देखने को मिला, ये इसी बुद्धिमत्ता के कारण है। बस आप ओवर थिंकिंग और नेगेटिव थिंकिंग से अपने आप को दूर रखिएगा, बाकी तो कोई भी माइंड लाइन में आपकी दिक्कत नहीं है। लाइफ लाइन के ऊपर देखेंगे तो लाइफ लाइन का फ्लो सीधे मिडिल ऑफ the palm आ रहा है और इस यहाँ पर आपके लाइफ लाइन के ऊपर मल्टीपल राहु की रेखा और आपकी शुक्र मंगल की तरफ से आने वाली रेखा काट के गई है। तो इन इन सब प्रकार की रेखा जीवन में हर पड़ाव पे कुछ न कुछ कष्ट, बाधा, अड़चन, घरेलू तकलीफ, परेशानी, आर्थिक हानि या मानसिक तनाव देती रहती है। परंतु एक बहुत अच्छा योग यहाँ पर देखने को मिला, वो है आपका गार्जियन एंजल लाइन। तो ये जो गार्जियन एंजल लाइन है ये प्रारंभ हो रहा है ट्वेंटी सेवन के ही एज से, जब यहाँ पर माइंड लाइन पर जो स्ट्रेस है जब खत्म हो रहा है, उसी के बाद से जीवन में ये सहयोगी रेखा प्रारंभ हुआ, जिसके अंतर्गत बाहरी दुनिया लोगों का या अपने स्पाउस व घर परिवारों का किसी का भी सहयोग जीवन में बना रहता है, जिसके कारण तमाम तरह के कष्ट, परेशानी, अड़चन, बाधा खत्म होता है। इसीलिए ये जो राहु की रेखा यहाँ पर आप देख पा रहे हैं और ये जो मंगल शुक्र की तरफ से आ रहा है, ये बहुत ज़्यादा ही पारिवारिक दृष्टिकोण से कष्ट देता है, असंतुष्टि भी देता है। लेकिन इसका ज़्यादा प्रभाव आपके ऊपर नहीं रहेगा, क्योंकि ये कष्ट जैसे आएंगे वैसे चले भी जाएंगे। और आपको यही हिदायत है कि आप अपने घरेलू जो मैटर है उसको बहुत ज़्यादा सीरियसली लेकर के या बहुत ज़्यादा उसके ऊपर ओवर रिएक्ट ना करें कभी, क्योंकि राहु की रेखा है वो मेंटल प्रेशर भी दे सकती है और ज़्यादा स्ट्रेसेस भी दे सकती है।
यहाँ पर देखेंगे तो अंदरूनी मंगल की स्थिति सामान्य है, बाहरी मंगल विकसित ठीक है। तो इस कंडीशन में शारीरिक गठन बल ऊर्जा कहें या मानसिक बल दोनों ठीक रहेगा। फिजिकली फिट और मेंटली अलर्ट दोनों रहने के योग इस कंडीशन में बनते हैं। बाकी ये बात ज़रूर है कि बाहरी मंगल उन्नत अच्छा है तो आप कभी किसी से डरेंगे नहीं नहीं चाहे कोई परिस्थिति हो, चाहे सामने कोई भी व्यक्ति हो, सबका सामना जो है डट करके करने वाले रहेंगे। ऐसा शुक्र समृद्धि प्रसिद्धि अच्छी देता है। तमाम तरह के जो शौक अरमान जीवन के प्रति रहते हैं उसको फुल फिल करता है। यही रीज़न है कि जितने भी इच्छा अरमान रहेंगे वो धीरे धीरे कर संपन्न होने के साथ साथ आप भी अपने जीवन में उन्नति, प्रसिद्धि, समृद्धि हासिल कर पाने में सक्षम रहेंगे। इसीलिए ऐसा शुक्र खर्चे भी बहुत कराता है और ये खर्चे लग्जरियस लाइफ को मेंटेन करने में, घर परिवार को मेंटेन करने, अपने शौक अरमान पूरे करने, रॉयल्टी, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, इन सारी चीज़ों पे होने वाला रहेगा। तो ये शुक्र जीवन में किसी चीज़ की कमी नहीं होने देगा, बट यस पैसा रुकने नहीं देता। ये सीधे खड़ी रेखा की श्रृंखला सामान्य है तो अपॉर्चुनिटीज़ लाइफ में और अच्छी आती जाएंगी उन्नति हासिल करने के लिए। यहाँ पर देखा जाए तो आपका जो बेसिकली केतु है वो कुल मिलाकर के नॉर्मल है और यहाँ पर जो चंद्र है वो भी विकसित कुल मिलाकर के ठीक है। तो सोचने समझने की क्षमता अत्यधिक है, लेकिन नेगेटिव थिंकिंग, ओवर थिंकिंग से हमेशा बच करके रहिएगा। गलत संगत, गलत आदत से दूर रहिएगा, अन्यथा आपको टेंशन, एंजाइटी का प्रॉब्लम भी हो सकता है। वहीं बात करें यहाँ पर मरकरी लाइन की, तो फिलहाल तो moneytriangle पूरा ओपन है, पैसा आएगा अच्छा लेकिन रुकेगा नहीं। चंद्र पर मल्टीपल रेखा ध्यान भटकाती है, मन भटकता है इस कंडीशन में। और वहीं बात करें आपके लेफ्ट palm में आपकी bhagyarekha के बारे में, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर आपकी bhagyarekha जीवन रेखा से भी निकली है, इंडिपेंडेंट भी निकली है और मून के तरफ से भी लक आया है। तो मून के तरफ से जब लक आता है तो बाहरी दुनिया लोगों का या पब्लिक सपोर्ट जीवन में अच्छा मिलता है, तो उससे भी उन्नति रहती है। और सूर्य की स्थिति तो बहुत मजबूत जा रही है आपके लेफ्ट palm में, तो आप बहुत बड़े उच्च अधिकारी बनने योग की भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। और ये जो सूर्य रेखा ये जागृत हो रही है 36 के एज में, तो 36 के एज से प्रमोशन, ग्रोथ, करियर वाइज या पावर अथॉरिटी या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपके ऊपर शत प्रतिशत बढ़ने वाला रहेगा। इसीलिए आप अपने करियर वाइज बहुत ज़्यादा बिजी हो जाने वाले रहेंगे और फैमिली लाइफ वाइज आपका जो ध्यान है वो थोड़ा कम होने वाला भी रहेगा। बाकी देखा जाए तो यहाँ पर bhagyarekha जरूर शनि तक नहीं पहुँचा है, लेकिन सूर्य की स्थिति बढ़िया है, तो जीवन में धन, वैभव, कीर्ति की कोई भी ऐसी कमी रहने नहीं वाली है। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।